Hi hello everyone, welcome and welcome back to my channel. So आप सबका मेरे न्यू ब्लॉग में बहुत बहुत वेलकम है। और आप लोग देख के सोच रहे होंगे कि मैं आज ये साइकिल बड़ी वाली चला रही हूँ, तो भाई ये गलत सोच रहे हो कि मैं साइकिल चला रही हूँ। साइकिल चला नहीं रही हूँ, मैं बाहर निकाल के रख रही हूँ। ये अंदर रूम में रखी थी और इस रूम की होने वाली पुताई, तो सारा सामान मैं निकाल निकाल के बाहर रख रही हूँ। तो ये दोनों मेरे घर के storeroom है, तो storeroom से आज storeroom की होगी पुताई, तो ये वाले storeroom की होगी पुताई। तो मेरे घर में दो storeroom है, कमा कंबाइंड है। तो यहाँ देखिएगा सारा सामान इन्हीं में रख देते हैं और बढ़िया क्लीन हो गया, मस्त लग रहा है। अब लग नहीं रहा है कि storeroom की तरह है, क्योंकि हमने मतलब रूम की पुताई भी कर दी है और कलर भी काफ़ी बेस्ट लग रहा है, तो आप लोग देख सकते हो। और हस्बैंड को ऊपर चढ़ा दिया है, हम नीचे से सिलेंडर दे दे रहे थे। बताइए बाबू, उंगली बताइए जी ना है। तो मेरे घर के storeroom देख लीजिएगा। और ये मम्मी का पुराना सामान भरा है पुराने ज़माने का, और मम्मी पता नहीं क्या क्या, मम्मी लोग तो होती हैं कबाड़ा भी घर में भर के रख लेती हैं। और हम बोलते हैं उनसे कि मम्मी कि आप इतना कबाड़ा मत रखा करो, और बोलती सब चीज़ ज़रूरत पे ज़रूरत पड़ती है। तो हम कहते हैं कि ज़रूरत तो हर चीज़ की पड़ती है, लेकिन क्या उनसे क्या मम्मी है या पूरे पुराने ज़माने की, हम उनसे ज़्यादा बहस भी नहीं कर सकते ना अपन, तो उनकी तरीके से ही रखना पड़ता है। तो यहाँ देखिए मैंने मम्मी से कहा जो बॉक्स था वो मैंने अंदर रखवा दिया इस वाले रूम से, और मैंने बोल दिया मम्मी अब मैं अपना मतलब मैं आपका सामान अच्छे से सेट करके रखूँगी, क्योंकि मम्मी है तो वो अच्छे से नहीं रख पाती हैं, वो बूढ़ी हो गई अब, तो अब उस तरीके से नहीं रख पाती ना जैसे अपन रखते हैं। तो ये रजाई में पता नहीं कौन कैसा दाग लगा हुआ था, वो मैं मम्मी को दिखा रही थी। और मैंने सारा रजाई वगैरह गद्दे वगैरह थे तो सारे इकट्ठे कर लिए। और सासू माँ के पास देखो कितना छुपा के छाता रखे थी, छतरी, और बेटा मांग रहा था एक दिन तो बोल दी मार्केट से ले आओ। मम्मी लोग कितना छुपा के सामान रखती हैं, है ना, बहुत रखती हैं। लेकिन यहाँ देखिएगा मेरी सासू माँ ठीक है, अब मैं बुराई नहीं करूँगी, जैसी भी है अच्छी है, मम्मी है मेरी। अब वो मम्मी तो है, वो मम्मी है, वो भी है, लेकिन जे अब इनके साथ रहती हूँ तो इनको ही मम्मी कहूँगी ना। तो यहाँ देखिएगा तो यहाँ मैं अपना सामान अच्छे से मम्मी का सॉरी अपना बोलती हूँ, अपना सेट करके रख रही हूँ। और ये कुछ मतलब चादर वगैरह थे, मम्मी की साड़ियाँ वगैरह ऐसे मतलब इधर की उधर उधर के उधर ऐसे पड़ा हुआ था। तो मैंने मम्मी से कहा, मम्मी साड़ी एक सूटकेस में रख दो, बड़ा वाला ट्रॉली बैग है उसमें, और एक में आप और कुछ मतलब उनके घिरे हुए पड़े, कभी किसी में कुछ, किसी में चादर, किसी में ऐसे रख देती। तो मैंने उनकी साड़ियाँ एक बैग में रख दी हैं और जो चादर थी, चार छः चादर है तो उनको मैं अलग रखे दे रही हूँ। और जो कुछ डॉक्यूमेंट थे तो इन कपड़ों में ही रखे थे। अब पता नहीं मम्मी लोग कैसे सामान रखती हैं, तो मैंने उनका सामान सेट करके कुछ रख दिया है, जो बचा है वो भी रख दूँगी और खिड़की पोतने के लिए, गेट पोतने के लिए बचे हैं वो भी मैं अच्छे से पोत दूँगी। तो यहाँ मैं अलमारी खाली करने लगी और बॉक्स में सेट करके रखे आई। तो बहू होना चाहिए तो ऐसी सासू माँ का भी रूम साफ़ कर रही हूँ।
जिनने गिरा है पूनम दीदी ने मुझे पता है।
ना रे कौन है तो सही सही कह रहा हूँ ये पूरे अपने आप ते गिरे हैं। सही मैंने हाथों ना लगाओ जा मैं। क्या है मम्मी अपन बिताई तो आता है। ये अपने आप गिरे हैं। तुम मुँह का गुन्ना रहे मैंने ना गिरा है। सही।
तो यहाँ देखिएगा सारे बाजरे के कट्टे नीचे गिर गए। हमने बड़ी सेट कर करके अच्छे से रखे थे। फिर भाई गुस्सा कर रहा था कि मैंने गिराए, भाई मैंने गिराई नहीं तो मैं कैसे बता दूँ। तो हाय पड़ी मतलब नज़र, जो भी कोई आ रहा था हमारे घर बोला इतने सारे मतलब बाजरा इतना सारा कट्टे हो गया है। और यहाँ देखिए रूम भी खाली कर दिया है मैंने। और फिर मैं अपना स्पाइडर छुड़ा छुटा रही थी यहाँ पे। और मैं वॉइस करने में बहुत दिक्कत आती है क्योंकि मेरा बहुत दिन से आवाज़ ही ख़राब है, गला ही सही नहीं हो रहा। अब तो फिर से ही डॉक्टर पे, अच्छे डॉक्टर पे जाऊंगी क्योंकि दवाई तो ले रही, लेकिन मैंने सोचा अब कोई दिक्कत नहीं है तो मैंने बंद कर दिया था, लेकिन गला सही नहीं हो रहा तो फिर से जाना पड़ेगा। और यहाँ सासू माँ के कहने पे मैं ऊपर मतलब स्पाइडर छुटा रही थी और उनको एलर्जी है सासू माँ को और हस्बैंड को, तो वो डस्ट मतलब हटा नहीं सकते। तो मैंने कहा चलो मैं ही अपना चुन्नी सर पे बांध के, वैसे भी मैं नहाई तो हूँ नहीं। और सभी लोग जब से साफ़ सफाई हो रही है चार बजे से तीन बजे से उठ जाते हैं कमाई के चक्कर में। और यहाँ देखिए छिपकली छिपकली बड़ी परेशान कर रही थी और मुझे तो लगता है छिपकली से बहुत डर। और यहाँ देखिएगा रूम खाली कर दिया, स्पाइडर भी छुटा दिया और यहाँ से बाल्टी साइड में रख दी। अब होगी अपने घर की पुताई, अब मज़ा आएगा और घर भी चमकेगा। तो देखते हैं एक रूम तो चिपक चमक गया, उसकी मुझे खिड़की और मतलब गेट खिड़की और गेट दोनों ही पुताई करनी है। और फिर मैं यहाँ लगाने लगी अपना झाड़ू, तो देख सकते हो इस वाले रूम में कितना सारा कचरा निकला। तो यहाँ मैं ट्राईफोड, मतलब मेरे पास और ट्राईफोड तो नहीं लगाया था मैंने, हस्बैंड को ही पकड़ा दिया था मैंने, लो पकड़ो तुम फ़ोन। वैसे पकड़ते नहीं है क्योंकि मुझे अकेले ही अपना वीडियो शूट करना पड़ता है। बोलते हैं जो भी करना है अपने हाथों से करो, मैं किसी के हेल्प नहीं करवाऊँगा। तो चलो नहीं करवाओ, कभी नहीं करवाते, बस मैं ही अकेली अपना कैसी भी एडजस्ट करके वीडियो बना लेती हूँ। और यहाँ देखिए बस झाड़ू के लिए थोड़ा सा मतलब मोबाइल पकड़वाया, उसकी वजह से मैं गाली खा रही थी कि मुझ पर फ़ोन पकड़वाती है ये वो फलाना। एक दिन क्या पकड़ लिया गाली खा।